जिसने भी माहौल को नष्ट करने की कोशिश की है उसे बख्शा नहीं जाएगा। नमस्कार, मैं अनामिका प्रीतम हूं और आप देख रहे हैं Krishi Jagran. पंजाब के मोहाली में बीते रात जो कुछ भी हुआ वो ना सिर्फ पंजाब राज्य के लिए बल्कि पूरे देश के सुरक्षा व्यवस्था पर सवाल खड़े कर रही है। दरअसल सोमवार रात पंजाब पुलिस के मोहाली स्थित खुफिया विभाग के मुख्यालय पर रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड यानी RPG से ब्लास्ट किया गया। इस घटना में कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन सोचिए अगर ये हमला दिन के समय किया गया होता तो कई लोगों की जान भी जा सकती थी, क्योंकि इस इमारत में पुलिस के कई वरिष्ठ अधिकारियों के दफ्तर हैं। साथ ही राज्य भर से लोग अपनी शिकायतों को लेकर यहां आते रहते हैं। इसके पास में ही एक निजी अस्पताल और शैक्षणिक संस्था भी है। ऐसे में अगर ये हमला दिन के समय होता तो भारी नुकसान के साथ ही अफरा तफरी की हालात भी देखने को मिलते। फिलहाल पुलिस अधिकारी इस मामले की जांच कई एंगलों पर कर रहे हैं। पुलिस देख रही है कि क्या इस हमले का उद्देश्य मात्र दहशत फैलाना था या फिर नुकसान करना था। घटना के बाद से ही पूरे इलाके में दहशत का माहौल बना हुआ है। इस बीच इस मामले को लेकर अब राजनीति भी तेज हो गई है, जो कि नहीं होनी चाहिए, लेकिन अलग-अलग पार्टियों के नेताओं के बयान सामने आ रहे हैं और वो इस मामले पर भी इनडायरेक्ट वे में एक दूसरे पर निशाना साधते हुए नजर आ रहे हैं। आम आदमी पार्टी के संरक्षक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि पंजाब के शांति भंग करने की कोशिश हो रही है। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा है कि mohali blast उन लोगों की कायराना हरकत है जो पंजाब की शांति भंग करना चाहते हैं। आम आदमी पार्टी की पंजाब सरकार उन लोगों के मंसूबे पूरे नहीं होने देगी। पंजाब के सब लोगों के साथ मिलकर हर हालत में शांति कायम रखी जाएगी और दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दिलवाई जाएगी। इसके साथ ही इस हमले पर राज्य के मुख्यमंत्री भगवंत मान का भी आज बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि राज्य का माहौल खराब करने की कोशिश करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। सीएम मान ने कहा, punjab police मोहाली में हुए विस्फोट की जांच कर रही है। जिसने भी पंजाब का माहौल खराब करने की कोशिश की उसे सख्त से सख्त सजा दी जाएगी। वहीं बीजेपी नेता मनजिंदर सिंह सिरसा ने भी कहा है कि वाहे गुरु पंजाब ते मेहर करन, ये बहुत ही दुखद घटना है। पटियाला झड़प के ठीक एक हफ्ते बाद अब इंटेलिजेंस ब्यूरो मोहाली के बाहर धमाका हुआ है। पंजाब पुलिस को बग्गा का पीछा करने के बजाय राज्य की सुरक्षा पर ध्यान देना चाहिए, ऐसा कहना है बीजेपी नेता का। इससे पहले पंजाब के पूर्व सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह ने भी इस घटना पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि पुलिस बल पर यह कायराना हमला बेहद चिंताजनक है। इन नेताओं के बयान सुनने के बाद आपको क्या लगता है कि क्या ये समय, ये घटना राजनीति करने का है या जांच कर दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने का? आपकी क्या राय है, कमेंट जरूर कीजिएगा।